Hello everyone, hello dear student, आप सभी का स्वागत है बिहार शिक्षक भर्ती 2024 के Economics 11th और 12th क्लास की तैयारी अगर आप कर रहे हो, बिहार टीचर बनना चाहते हो, बिहार टीचर में पीजीटी की कैटेगरी में सेलेक्ट होना चाहते हैं, ये क्लास बहुत बेनिफिशियल रहेगी आप लोगों के लिए। इससे पहले बहुत सारी क्लासेस ऑलरेडी मैं अपलोड करा चुका हूं, आप लोगों के लिए प्रोवाइड कर चुका हूं, उनको देख सकते हैं, इस क्लास को देख सकते हैं, पूरी प्लेलिस्ट आपको इस चैनल पर मिल जाएगी। तो चलिए आज की क्लास में कराने वाला हूं Economics के डिफरेंट लॉज एंड कर्व्स के बारे में, थ्योरीज के बारे में, जो जो एग्जामिनर पूछता है उन सब के बारे में हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन की। पहला सवाल है हमारे पास कि हाल ही यहाँ पर एंजल्स लॉ क्या इंडिकेट करता है, एंजल्स लॉ क्या दर्शाता है। देखो एंजल्स लॉ किसने दिया है, तो यहाँ एक व्यक्ति है जिनका नाम है अर्नस्ट एंजल, जो कि जर्मनी से रिलेट करते हैं। उन्होंने बताया है कि जैसे जैसे एक व्यक्ति की आय बढ़ती है, उसकी इनकम इंक्रीज करती है, उसका फूड पर होने वाला जो एक्सपेंस होता है वो कम हो जाता है। क्यों? मान लीजिए कि कोई व्यक्ति दस हजार रुपये कमाता है और अपनी इनकम का आठ हजार रुपये वो खाने पीने पे खर्च करता है, यानी अस्सी परसेंट वो फूड एक्सपेंस करता है। अगर वो बीस हजार रुपये कमाने लगे, यानी कि वो डबल कमाने लगे, दो गुना कमाने लगे, तो खाना वो दो गुना नहीं खाएगा, खाने की क्वांटिटी लगभग उतनी ही रहेगी, क्वालिटी भी अगर बढ़ती है तो आठ हजार की जगह दस या बारह हजार का खाएगा वो, जो कि बीस हजार का बारह हजार बनाओ तो सिक्सटी परसेंट होता है। कम इनकम में वो अस्सी परसेंट खर्च करता था, ज्यादा इनकम पे वो सिक्सटी परसेंट करता है। यानी इनकम के बढ़ने पर, आय में वृद्धि होने पर वो अपने बजट का कम भाग जो है वो भोजन पर खर्च करता है। ये बात एंजल्स लॉ में डिफाइन की गई है। फिलिप्स वक्र किसके बीच के संबंध को दर्शाता है? याद रखना ए डब्ल्यू फिलिप्स नाम के व्यक्ति ने यह रिलेशन बताया है कि बेरोजगारी और महंगाई ये दोनों आपस में रिलेटेड होते हैं और महंगाई का बेरोजगारी के साथ इनवर्स रिलेशन होता है। मतलब जितनी महंगाई कम होगी बेरोजगारी ज्यादा हो जाएगी, या महंगाई ज्यादा होगी तो बेरोजगारी कम हो जाएगी। तो कई बार सवाल ये पूछ लेता है क्या संबंध बताया गया है, और ये संबंध जो बताया है इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट के बीच में, याद रखना इसी को फिलिप्स Curve कहा जाता है। इसलिए जो Curve बनेगा वो डाउनवर्ड बनेगा नेगेटिव रिलेशन की वजह से। ग्रेशम का नियम क्या कहता है? देखो ग्रेशम्स एक व्यक्ति है जिनका नाम है थॉमस ग्रेशम। इन्होंने क्या कहा, ये कहते हैं कि जो बैड मनी है, हल्की मुद्रा है, बुरी मुद्रा कहा जिसे हमने, हल्की मुद्रा जब मार्केट में आती है भारी मुद्रा को मार्केट से बाहर कर देती है। हल्की मुद्रा चलने लगती है, हल्के सिक्के चलने लगते हैं, भारी मुद्रा गायब हो जाती है। यानी बैड मनी आती है तो गुड मनी आउट हो जाती है। इस बात को ग्रेशम्स लॉ कहते हैं, bad money drives out good money from the circulation.
कुजनेट्स वक्र क्या कहता है हमारा? कुजनेट्स वक्र क्या है? एक व्यक्ति है जिनका नाम है साइमन कुजनेट्स। इन्होंने ये बताया है हमारा कि बेसिक तौर पर जब हमारे देश की इकोनॉमिक ग्रोथ होती है, देश के अंदर ग्रोथ तरक्की होती है, तो देश की ग्रोथ के साथ साथ क्या होता है, आय की असमानता भी शुरुआत में बढ़ती है। शुरुआत में आय की असमानता और ग्रोथ दोनों बढ़ते हैं, लेकिन एक समय के बाद ग्रोथ बढ़ती रहे अगर, तो आय की असमानता में कमी आनी शुरू हो जाती है, या जो देश के लिए बेहतर होता है ग्रोथ होने के एक पर्टिकुलर पॉइंट के बाद ऐसा होगा। जब आप इसका ग्राफ बनाएंगे वो ऐसा बनेगा, इस तरह की शेप का बनेगा जिसको आप इनवर्स यू शेप्ड कहते हो। यू ऐसा बनता है, आप देखो कभी इनवर्स यू ऐसा बनता है। तो ये क्या कहेगा सर, ये इकोनॉमिक ग्रोथ और इनकम इक्वालिटी के बारे में संबंध को दर्शाता है, इसी को हमने कुजनेट्स कर्व कहा है। से का नियम क्या दर्शाता है? सेज लो, से का नियम क्या दर्शाता है? से मतलब जे बी से है, ये एक व्यक्ति, एक इकोनॉमिस्ट हैं, इन्होंने ये बताया अपने नियम में कि सप्लाई जो है वो अपनी डिमांड खुद क्रिएट करती है। Supply create its own demand, याद रखना ये जो शब्द आता है ये इन्हीं के द्वारा कहा गया है कि सप्लाई अपनी मांग खुद अर्जन सर्जित करती है। गिनी गुणांक किसके बीच के संबंध को दर्शाता है, याद रखना है। कोराड गिनी ने यह बताया है और इसकी वैल्यू जीरो से लेकर वन तक होती है। जीरो से लेकर वन तक इस वैल्यू में बताया जाता है आय की असमानता को चेक किया जाता है। तो आय की असमानता, यहां समानता भी दिया हुआ है वैसे, लेकिन आय की असमानता को मापने के लिए गिनी गुणांक का यूज किया जाता है। ऑकुन का नियम क्या बताता है? एक व्यक्ति है आर्थर ऑकुन के नाम से, उन्होंने बताया ऑकुन्स लॉ। ये कहता है बेसिक तौर पर कि जो हमारी इकोनॉमी की ग्रोथ होती है और हमारी बेरोजगारी के बीच में क्या संबंध है। इकोनॉमिक ग्रोथ और बेरोजगारी के बीच का संबंध जो दर्शाया गया है उसे ऑकुन्स लॉ कहा जाता है। इसके बीच में याद रखिएगा अनएम्प्लॉयमेंट और रेट ऑफ इन्फ्लेशन नहीं, बल्कि अनएम्प्लॉयमेंट और इकोनॉमी की ग्रोथ रेट के बीच में। कर की दर और कर राजस्व में जो संबंध होगा उसको क्या समझाएंगे? देखो कर की दर और कर राजस्व यानी टैक्स के रेट के साथ टैक्स रेवेन्यू का जो संबंध होगा उसको आर्थर लाफर ने समझाया है हमें, और इसके लिए लाफर कर्व बनाते हैं, याद रखना, जो इस शेप में ही बनता है। क्यों? क्योंकि सर अगर मान लीजिए टैक्स रेट बढ़ता है तो शुरू में रेवेन्यू भी बढ़ता है, लेकिन उसके बाद अगर टैक्स रेट बढ़ता चला जाए तो रेवेन्यू घटने लगता है। इसका मतलब ये हुआ ये इनवर्स यू आकार का बनेगा, तो इसे कहते हैं लाफर कर्व, जो टैक्स रेट और टैक्स रेवेन्यू के बीच के संबंध को दर्शाता है।
जीवन की भौतिक गुणवत्ता सूचकांक PQLI किसके द्वारा विकसित किया गया है? देखो, जो जीवन की भौतिक गुणवत्ता सूचकांक का कॉन्सेप्ट है, याद रखना, ये कॉन्सेप्ट को डेवलप किया गया था हमारा और इसको लेकर आया गया था किसके द्वारा, तो याद रखो मॉरिस डी मॉरिस के द्वारा 1970 के करीब में। और इसमें यह कहा गया था कि डेवलपमेंट इंडेक्स के तीन मेन पैरामीटर होते हैं और वो तीन पैरामीटर में पहला होता है कि भाई वहाँ की लिटरेसी कितनी है, वहाँ की हेल्थ कैसी है, लोगों की लाइफ कितनी है, और यहाँ की इन्फेंट मोर्टेलिटी, बच्चों में मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर, एक साल तक के बच्चे की मृत्यु दर का रेट क्या है। इन तीनों को देखकर मॉरिस डी मॉरिस ने जो बनाया था वो physical quality of life index कहलाता है। महबूब उल हक जो है वो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, जो मानव विकास सूचकांक है, उसके लिए जाने जाते हैं। उदासीनता वक्र का ढाल नीचे की ओर क्यों होता है? जो इनडिफरेंस कर्व बनता है जिसमें हम दो गुड्स लेते हैं, एक्स और वाई लेते हैं, ये कर्व इस तरह का सी फॉर्म जैसा क्यों होता है? क्योंकि आप जानते हैं जब एक चीज बढ़ती है तो दूसरे को कम करना पड़ता है। जब एक को बढ़ाया जाए दूसरे को घटाया जाए तो हमेशा ऐसा होगा कि उसका कर्व नीचे की ओर होगा। और यहां पर एक नियम और भी काम करता है कि जब हम एक की क्वांटिटी बढ़ाते हैं तो दूसरे की क्वांटिटी पहले के मुकाबले घटाते कम है, कम कटौती करते हैं, इसलिए इसे कहते हैं diminishing marginal rate of substitution के कारण ऐसा होता है कि ये नीचे की ओर झुका होता है। एक उपभोक्ता जब संतुलन की स्थिति में होता है तो वहां पर जो तटस्थता वक्र है वो किसको स्पर्श करता है, याद रखना। देखो, एक डिमांड हमारे पास लाइन होती है, बजट लाइन कहते हैं जिसे, और एक हमारा आईसी कर्व होता है। जहां पर ये दोनों बराबर होते हैं, टच करता है यानी स्पर्श करता है आईसी कर्व, बजट लाइन जिसको प्राइस लाइन भी कहते हैं, वहां पर याद रखना संतुलन की स्थिति होती है। तो बजट लाइन या प्राइस लाइन कहते हैं जिसे, उसका आईसी कर्व के साथ टच होने पर संतुलन बिंदु बनता है। उपभोक्ता संतुलन के लिए सेकंड ऑर्डर की कंडीशन क्या है? देखो, हमेशा याद रखना उदासीनता वक्र जब बजट लाइन को टच करेगा वहां हमारा संतुलन बिंदु डेवलप होगा। लेकिन रूल यह है कि उस समय संतुलन होने के लिए जरूरी है कि जो बजट उदासीनता वक्र दिया गया है वो उस समय जब स्पर्श कर रहा हो तो वो मूल बिंदु की ओर कॉन्वेक्स होना चाहिए, उन्नतोदर भी होना चाहिए। यानी स्पर्श करने के साथ साथ याद रखना कि वो उन्नतोदर भी होना चाहिए। सेकंड कंडीशन है, सेकंड ऑर्डर है। पहली कंडीशन है ये वाली, याद रखना अगर पहली पूछेगा तो ये वाली बतानी होती है जहां स्पर्श करता, दूसरी वाली पूछिए तो ये बतानी है।
एक तटस्था वक्र के विभिन्न संयोग क्या दर्शाते हैं? वेरियस कॉम्बिनेशन। देखो याद रखो, एक तटस्थता वक्र है, मान लीजिए तीन है ये एक तरह से, इस एक कर्व में जितने भी होंगे ये तीनों पर जो संतुलन का बिंदु होगा वो सेम सेटिस्फेक्शन को दर्शाएगा। लेकिन अगर इसकी एक की तुलना इससे की जाए तो जो आगे है वो ज्यादा को दर्शाएगा, जो पीछे है वो कम को दर्शाएगा, लेकिन जो एक पर है वो सब बराबर को दर्शाएगा। तो अगर ये पूछता एक अनधिमान वक्र जो आगे है वो क्या करेगा, ज्यादा को दर्शाएगा, पीछे है वो कम को दर्शाएगा, और दो अनधिमान वक्र कभी एक दूसरे को कट नहीं कर सकते, जो ज्यादा है वो आगे रहेगा, जो कम है वो पीछे रहेगा। अब इस तरह के कॉन्सेप्ट अगर आप पढ़ना चाहते हैं मेरे साथ तो आप इसमें जा सकते हैं। bpsctre3 के लिए Economics में 11th और 12th क्लास का स्पेशल टारगेट प्रैक्टिस बैच आपके लिए है, जिसमें सारी कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट की प्रैक्टिस कर रहे हैं हम लोग, डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर, और साथ में आपको सारे कंटेंट क्लासेस भी अवेलेबल हुई हैं इसमें। यानी अगर आप पढ़ना चाहते हैं क्लासेस को पढ़ने के लिए भी अवेलेबल हैं रिकॉर्डेड फॉर्म में, और लाइव प्रैक्टिस भी अवेलेबल है। और एग्जाम की डेट तक हम कोशिश करेंगे सारी क्लासेस कंटिन्यू करते रहे और आपको बेस्ट जो कंटेंट है वो अवेलेबल कराते रहे लगातार। तो ये आपके पास कैरियर will ऐप पर जाना है आपको, और कैरियर will ऐप या कैरियर will website पर जाना है, वहां पर जाकर इस बैच को परचेज करना है आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक वस्तु की कीमत में कमी होने पर उपभोक्ता की वास्तविक आय क्या हो जाती है? जनरली तौर पर देखो, एक व्यक्ति के पास पांच सौ रुपए हैं और कोई सामान की कीमत सौ रुपए है, तो उसके पास पांच सामान के बराबर पैसा है। अगर उसकी कीमत घट जाती है और कीमत में कटौती होकर वो सेवेंटी फाइव रुपीस की हो जाती है मान लीजिए, या वो फिफ्टी रुपीस की हो जाती है कम होकर, तो इनडायरेक्टली उसके बाद पांच सौ रुपए ही होंगे वैसे तो, लेकिन उसकी वैल्यू दस सामान के बराबर हो जाएगी। तो वास्तविक का मतलब उसमें क्रय शक्ति कितनी हो जाएगी। तो वस्तु की कीमत कम होती है तो उपभोक्ता की क्रय शक्ति बढ़ती है, लेकिन मौद्रिक आय जो है वो नहीं बढ़ती है। मौद्रिक आय तो पांच सौ ही है, वैल्यू जो है उसकी वो बढ़ गई है। उदासीनता वक्र के बारे में कहा गया ये नई बोतल में रखी पुरानी शराब जैसा है। उदासीनता वक्र जो है वो नई बोतल में रखी पुरानी शराब के जैसा है, ये कथन किसने कहा है? यानी एक नए तरीके से प्रेजेंट किया गया कॉन्सेप्ट है, पुराने चीज को ही ये बात रॉबर्टसन के द्वारा कही गई है। यदि दो वस्तुएं पूर्ण रूप से पूरक हों तो उदासीनता वक्र का आकार कैसा होगा? अगर दो वस्तुएं जो पूरक हैं एक दूसरे की तो उनके जो उदासीनता वक्र का आकार होगा, याद रखना। देखो यहां पर याद रखो, अगर दो पूरक है तो ऐसा होता है, नॉर्मली बात कहूं तो मैं ऐसा होता है, और अगर आप देखोगे सर यहां पर दो चीजें जो एक दूसरे की सब्स्टिट्यूट हो तो वह ऐसा होता है। तो यहां पर कहा जा रहा है पूरक वस्तु के केस में तो ये एल शेप्ड का होगा, क्योंकि जब बढ़ेंगी तो दोनों बढ़ेंगी और घटेंगी तो दोनों घटेंगी।
यदि दो वस्तुएँ प्रतिस्थापन हो, यानी कि सब्स्टिट्यूट हो, तो उनका इंडिफरेंस Curve कैसा होगा? तो दो वस्तुएँ सब्स्टिट्यूट है तो उनका स्ट्रेट टू 45 डिग्री लाइन जैसा होगा, दो लाइन के बीच में 45 डिग्री के एंगल जैसा होगा। कौन सी सार्वजनिक वस्तु नहीं है, यानी कि कौन सी एक पब्लिक गुड्स नहीं है। पब्लिक गुड्स होती क्या है वो समझो, जो सरकार के द्वारा या किसी के द्वारा प्रोवाइड की जाती है, फ्री ऑफ कॉस्ट होती है और सबके लिए होती है। जैसे एग्जांपल समझना कि सर यहाँ पर बात की जा रही है किसके बारे में, सार्वजनिक वस्तु। तो रेस्टोरेंट सबके लिए नहीं है, जो पैसा देगा वो खाएगा, बाकी भूखा आ जाएगा। एक मकान स्विमिंग पूल है वो सबके लिए नहीं है, एक मकान के अंदर जो उसमें रहते हैं उनके लिए होगा, बाकी के लिए नहीं होगा। जो आवासीय भवन है जो उसमें किराया देगा या खरीदेगा वो रहेगा। लेकिन जो नेशनल सिक्योरिटी है ये सबको प्रोटेक्ट कर रही है सर, ये किसी के साथ भेदभाव नहीं करती, ना जात के आधार पर, ना धर्म के आधार पर, ना राज्य के आधार पर, ये सबके लिए समान रूप से काम करती है और हमें इसके लिए कोई कॉस्ट भी पे नहीं करनी होती डायरेक्टली, याद रखना। तो इसी आधार पर यह पूछा जा रहा है कि कौन सी सार्वजनिक वस्तु नहीं है। तो पुलिस व्यवस्था सबके लिए होती है, नेशनल सिक्योरिटी सबके लिए होती है, स्ट्रीट लाइट जो लगी होती है वो सबको रोशनी देती है, लेकिन जो हमारा खुद की घर की बिजली होती है वो नहीं है, क्योंकि घर की बिजली हमारे ऊपर डिपेंड करेगी हम कितना खर्च करेंगे। अगर कोई वस्तु सार्वजनिक है तो उसके लिए याद रखना उसकी जो सीमांत लागत है, उसकी जो कॉस्ट है हमारी, वो क्या है सर, जीरो होती है, क्योंकि वो हमें पे नहीं करनी होती, वो सरकार के द्वारा हमारे लिए दी गई होती। क्राउडिंग आउट जो वर्ड है इसका क्या अर्थ होता है, देखो क्राउडिंग आउट जो वर्ड है हमारा, इस वर्ड को याद रखिएगा, इसका अर्थ यह बनता है हमारे पास कि जब जब सरकार हमारे इन्वेस्टमेंट को बढ़ाती है, सरकार के इन्वेस्टमेंट के बढ़ाने पर प्राइवेट का इन्वेस्टमेंट कम हो जाता है, क्योंकि सरकार इन्वेस्टमेंट बढ़ाती है, ब्याज दर बढ़ने लगती है और इस कारण से प्राइवेट वाले ज्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाते हैं, तो सरकारी बढ़ने पर प्राइवेट इन्वेस्टमेंट कम होना, आउट होना, यानी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट कम होने को कहा गया है। निजी व्यय जो होता है, निजी निवेश जो होता है वो कम हो जाता है। शुम्पीटर के अनुसार व्यापार चक्र की कितनी अवस्थाएँ होती है? देखो व्यापार चक्र आपने पढ़ा होगा सर, कुछ ऐसा करके हम लोग पढ़ते हैं व्यापार चक्र, या सर्कल बनाकर भी पढ़ते हैं हम लोग, इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं। तो यहां पर होता है कि सर एक रिकवरी का पीरियड होता है, एक जो होता है हमारा वो यहाँ सेचुरेशन होता है, समृद्धि होती है, सेचुरेशन कहते हैं। यहां से हमारा रिसेशन आता है, फिर ये हमारा डिप्रेशन होता है सबसे नीचे, फिर दोबारा रिकवरी शुरू होती है, फिर दोबारा सेचुरेशन आता है, दोबारा रिसेशन, ये लगातार चलता है। तो चार अवस्थाओं में शुम्पीटर का व्यापार चक्र डिवाइड किया जाता है। शुम्पीटर ने कहा है कि जो नव प्रवर्तक होगा, जो इनोवेटर होगा, जो इन, कुछ नया क्रिएट करेगा, वो कौन होगा? वो नहीं जो अमीर होगा, वो जिसमें साहस होगा, जो रिस्क लेगा, जो पैसे को व्यापार में लगाएगा, वो एंटरप्रेन्योर कहलाएगा। जो एंटरप्रेन्योर होता है वो इनोवेटर होता है, वो इकोनॉमी को मूव करता है, आगे की तरफ लेकर जाता है।
व्यापार चक्र में एक पूर्ण रोज़गार किस अवस्था में होगा? तो अगर व्यापार चक्र है और उसमें हमें पूर्ण रोज़गार की बात करनी है तो क्या लगता है? सर, व्यापार चक्र में जो पूर्ण रोज़गार की अवस्था होगी, वो तब होगी जब हम प्रॉस्पेरिटी यानी समृद्धि या सेचुरेशन पर होंगे। आइसोक्वांट Curve जो होगा, आइसोक्वांट Curve जो कहते हैं, देखो आईसी Curve होता है इंडिफरेंस Curve, वो दो गुड्स के क्या खरीदना चाहिए बताता है। जो आइसोक्वांट Curve है वो बताता है कि दो गुड्स में हमें किसको कितना, यानी हमारे लेबर और फैक्टर जो कैपिटल है, हमें सेम प्रोडक्शन अगर करना हो तो इनका कितना कितना इस्तेमाल करना चाहिए। इक्वल प्रोडक्शन Curve है ये, इक्वल कॉस्ट नहीं है, इक्वल प्रोडक्शन Curve है, क्योंकि इसके सारे पॉइंट पर प्रोडक्शन इक्वल। आगे बनाएँगे तो प्रोडक्शन ज्यादा होगा, पीछे बनाएँगे तो प्रोडक्शन कम होगा, याद रखना आईसी Curve की तरह, और कट कभी नहीं करेगा। The concept of quasi rent, ये एंड लग गया गलती से, क्वासी रेंट जो है उसका क्या मतलब है? देखो क्वासी रेंट कहा जाता है जो फिक्स्ड किराया होता है। अमूमन ये शब्द जमीन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लैंड के लिए इस्तेमाल किया जाता है। उत्पादन का एक ऐसा कारक जो कि उसकी सप्लाई जो है हमारे पास वो फिक्स होती है और उसके किराए को बेसिक तौर पर the return to a factor of production which is fixed in supply, और जनरली ये फिक्स क्या है हमारी जमीन, सर इस जमीन की जो क्वांटिटी है वो फिक्स है, उसकी सप्लाई फिक्स है, इसके लिए हम क्वासी रेंट थ्योरी इस्तेमाल करते हैं। उत्पादन संभावना वक्र का आकार कैसा होता है? ये बताता है कि अगर हमें दो गुड्स को एक साथ हमें लेना हो, प्रोड्यूस करना हो, तो इसका Curve जो बनता है पीपीसी का, वो इस तरह बनता है जिसको हम कॉन्केव टू ओरिजिन कहते हैं। जो आईसी Curve आपको मैंने बताया था वो कॉन्वेक्स टू ओरिजिन है। ये जो बनता है ये कॉन्केव टू द ओरिजिन बनता है, याद रखना, ये प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी Curve कहलाता है। तो इस तरीके के सवाल आपसे पूछे जाएँगे। आपको मैंने बताया कि अगर आप ऐसा कुछ और बेहतर तरीके से सीखना चाहते हैं, हर एक क्वेश्चन करना चाहते हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं कैरियर विल ऐप पर bpsctre3 के लिए Economics का इलेवन ट्वेल्थ क्लास का special live practice batch. Thank you everyone, thank you so much.